श्री शिवाय नमस्तुभयम। हर हर महादेव। आज पितृपक्ष की एकादशी है, इंदिरा एकादशी, और आज रात्रि में एक विशेष उपाय करना है जो कि आपका भाग्य का उदय करने वाले हैं। देखिए, आज का यह वीडियो बहुत ही खास है क्योंकि हम सभी जानते हैं कि आज है पितृ एकादशी। अश्विन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी पड़ रही है और इसे इंदिरा एकादशी कहते हैं। आपको पता होना चाहिए कि इंदिरा एकादशी पितृपक्ष में आने वाली एकादशी होती है और इसीलिए इसका महत्व कई गुना बढ़ जाता है। आज के इस वीडियो में हम आपके लिए तीन बेहद प्रभावी उपाय लेकर आए हैं जो आपके पितृदोष को पितरों के आशीर्वाद में बदलने की शक्ति रखते हैं। सबसे पहले उपाय होगा एक लौंग और एक दीपक का उपाय। पहले उपाय में एक दीपक और लौंग का उपयोग किया जाता है जो जीवन में आने वाली बाधाओं और समस्याओं को दूर करने में मदद करता है। यह उपाय विशेष रूप से उन लोगों के लिए है जो लगातार परेशानियों का सामना कर रहे हैं, चाहे वह आर्थिक संकट हो, स्वास्थ्य संबंधी परेशानी हो या जीवन के किसी अन्य क्षेत्र में रुकावट हो। दीपक और लौंग का यह उपाय सरल होते हुए भी अत्यधिक प्रभावशाली माना जाता है और इसका विशेष महत्व धार्मिक दृष्टिकोण से भी है। इस उपाय के लिए सबसे पहले आपको एक फूल वाली लौंग की आवश्यकता होगी। ध्यान दें कि लौंग पूरी होनी चाहिए, अर्थात उसमें चारों तरफ फूल होना चाहिए, क्योंकि अधूरी लौंग का उपयोग इस उपाय में नहीं किया जाता। इसके साथ ही एक गोल बाती वाला दीपक लें जिसे तिल के तेल या सरसों के तेल से भरें। गोल बाती को शुभ माना गया है और तिल या सरसों का तेल नकारात्मक ऊर्जाओं को दूर करने में सहायक होता है। दीपक तैयार करने के बाद इसे लेकर आपको किसी बरगद के पेड़ के पास जाना होगा। हिंदू धर्म में बरगद का पेड़ पवित्र माना जाता है और इसे पितरों का निवास स्थान माना जाता है, जिससे यह उपाय पितृदोष निवारण के लिए भी महत्वपूर्ण है। बरगद या पीपल के पेड़ के नीचे पहुंचकर सबसे पहले दीपक जलाएं। दीपक जलाने से पहले मन में भगवान शिव और पितृ देवताओं का ध्यान करें। दीपक जलाते समय आप वटकेश्वर महादेव या ओम नमः शिवाय का जाप कर सकते हैं, लेकिन यह दीपक अगर आप पीपल के पेड़ के वहां पर अर्पित कर रहे हैं तो फिर वटकेश्वर महादेव की जगह आपको पिपलेश्वर महादेव बोलना है। इस मंत्र का जाप आपके जीवन में सकारात्मक ऊर्जा लाने और पितृदोष दूर करने में मदद करेगा। दीपक जलाने के बाद उस दीपक के साथ लाई गई लौंग को बरगद के पेड़ की जड़ में अर्पित कर दें। ऐसा करते समय भगवान शिव और पितरों से प्रार्थना करें कि वे आपके जीवन से सभी संकटों को दूर करें और आपको सुख समृद्धि का आशीर्वाद दें। यह उपाय न केवल आपकी समस्याओं को हल करने में मदद करता है, बल्कि यह पितृ दोषों को भी शांत करता है।
इसे करने के बाद आपको जीवन में सुख, समृद्धि और शांति प्राप्त होने की संभावना बढ़ जाती है। खासकर यदि आपके कामों में रुकावटें आ रही हैं या बार-बार परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, तो ये उपाय उन समस्याओं को दूर करने में विशेष रूप से सहायक होता है। इसके अलावा अगर आपको स्वास्थ्य से जुड़ी कोई समस्या हो रही हो तो ये उपाय उसे भी कम करने में प्रभावी हो सकता है और आपकी मनोकामनाएं जल्दी पूरी होती हैं। दूसरे उपाय में काले तिल और गुड़ का उपयोग किया जाता है, जो जीवन में आई बाधाओं को दूर करने और पितृदोष को शांत करने के लिए अत्यधिक प्रभावी माना जाता है। यह उपाय खासकर उन लोगों के लिए होता है जो अपने जीवन में पितृदोष से परेशान हैं या बार-बार कठिनाइयों का सामना कर रहे हैं, चाहे वह आर्थिक, पारिवारिक या स्वास्थ्य संबंधी हो। काले तिल और गुड़ दोनों का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। तिल को शुद्ध और पवित्रता का प्रतीक माना गया है और गुड़ को मीठे संबंधों और समृद्धि से जोड़ा जाता है। इस उपाय को आप कैसे करेंगे? देखो, आप आपके घर के मटकी के वहां पर आएंगे, तांबे के पात्र के अंदर जल भरेंगे, उसके अंदर कुछ काले तिल के दाने डालेंगे और गुड़ का टुकड़ा डालेंगे। अब इस पात्र को ले जाकर आपको पीपल के जड़ में आपको अर्पित करना है। ओम पितृदेवता नमः का जाप करते हुए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते हुए यह उपाय आपको सूर्यास्त के पहले करना है। लेकिन अगर आप सूर्यास्त के बाद यह उपाय करते हैं तो फिर आपको एक छोटी कटोरी में काले तिल और गुड़ लें। काले तिल नकारात्मक ऊर्जाओं को दूर करने में सहायक होते हैं और घर में सकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करते हैं। वहीं गुड़ रिश्तों में मिठास और जीवन में समृद्धि लाने के लिए महत्वपूर्ण माना गया है। आप तिल और गुड़ को एक साथ मिलाकर एक साफ बर्तन में रखें। ध्यान दें कि गुड़ और तिल की मात्रा बराबर होनी चाहिए। यह उपाय विशेष रूप से इंदिरा एकादशी के दिन, यह उपाय आप रात्रि के 9 बजे पहले पहले इस उपाय को कर लेना। इसके बाद भगवान शिव और पितृ देवताओं का ध्यान करें और उनसे प्रार्थना करें कि वे आपके जीवन से सभी कष्टों को दूर करें और पितृदोष से मुक्ति दिलाएं। इस प्रार्थना के साथ साथ ओम पितृभ्यो नमः मंत्र का जाप करें। यह मंत्र विशेष रूप से पितरों को प्रसन्न करने के लिए अत्यधिक प्रभावी माना जाता है। अब तिल और गुड़ की वह कटोरी लेकर किसी बरगद के पेड़ के नीचे जाएं।
जैसा कि पहले उपाय में बताया गया था, बरगद का पेड़ या तो फिर पीपल के पेड़ के वह पितरों का निवास स्थान माना जाता है, इसलिए इस पेड़ के नीचे किए गए उपाय अत्यधिक प्रभावी होते हैं। बरगद के पेड़ के नीचे पहुंचकर तिल और गुड़ को पेड़ की जड़ में अर्पित कर दें। ऐसा करते समय मन में भगवान शिव और पितरों का ध्यान करते रहें और उनसे आपके जीवन की सभी समस्याओं को हल करने की प्रार्थना करें। आप यहां ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप भी कर सकते हैं। इसके बाद पेड़ के नीचे कुछ समय बैठकर ध्यान करें। ध्यान करते समय अपने मन में सकारात्मक विचार रखें और यह कल्पना करें कि आपकी सभी समस्याएं दूर हो रही हैं और आपके जीवन में सुख समृद्धि आ रही है। ध्यान के बाद वहां से उठें और घर वापस आकर हल्की मिठाई जैसे कि गुड़ का सेवन करें। इससे आपके द्वारा किए गए उपाय का प्रभाव और भी बढ़ जाता है और पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस उपाय को करने के बाद आपको जल्द ही अपने जीवन में सकारात्मक बदलाव देखने को मिल सकते हैं। यह उपाय न केवल पितृदोष को शांत करता है, बल्कि यह आपके घर में सुख, शांति और समृद्धि भी लाता है। तीसरे उपाय में विशेष रूप से चावल का उपयोग किया जाता है, जो पितृदोष को शांत करने और जीवन में आ रही बाधाओं को दूर करने के लिए अत्यधिक प्रभावी माना जाता है। यह उपाय उन लोगों के लिए बहुत ही लाभकारी है जो अपने परिवार में लगातार संघर्ष, मानसिक तनाव या आर्थिक समस्याओं का सामना कर रहे हैं। चावल का धार्मिक महत्व बहुत गहरा है, क्योंकि इसे शुद्ध और पवित्र माना जाता है और यह अनाज पितरों को समर्पित करने के लिए विशेष रूप से उपयुक्त है। अब यहां पर कहीं लोग ऐसा बोलेंगे कि क्या एकादशी के दिन चावल का उपयोग हम कर सकते हैं? तो देखो, पूज्य गुरुदेव ने स्पष्ट बताया है कि चावल का उपयोग आप उपाय के लिए कर सकते हैं, वह भी भगवान शिव के लिए। तो यहां पर आप चावल का उपाय कर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए सबसे पहले एक सफेद चावल लें। ध्यान दें कि चावल पूरी तरह से साफ और बिना टूटे हुए हों, क्योंकि टूटा हुआ चावल अशुभ माना जाता है। अब आपको आपके घर के मटके के वहां पर, यानी कि जल वाले स्थान पर आना है। तांबे के पत्र के अंदर जल भरना है, मटके का जल होना चाहिए। अब आपको 5 बार स्वधा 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 का जाप करके एक चावल का दाना जल के पात्र के अंदर आपको डालना है। वह पूर्ण है। अब आपको जाना है किसी भी शिव मंदिर में, वहां पर आपको यह जल अर्पित करना है पितरेश्वर महादेव के नाम से। यह उपाय अभी भी कर सकते हो, नहीं तो आप रात्रि तक यह उपाय किया जाता है तो आप रात्रि तक भी कर सकते हैं। इस उपाय को करने का सबसे बड़ा लाभ यह है, जिन लोगों के घर में सुख शांति नहीं है तो पितरों की विशेष कृपा इससे होती है और घर में सुख शांति आती है। साथ ही साथ धन की परेशानी भी दूर होती है। जीवन में आने वाली बाधाएं धीरे धीरे समाप्त हो जाती हैं और परिवार में शांति और सद्भाव बना रहता है।
अगर आपको यह उपाय उपयोगी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी राय कमेंट्स में जरूर साझा करें ताकि और लोग भी इस उपाय का लाभ उठा सकें।